आदिम जाति कल्याण विभाग से संबंधित कपिल धारा योजना में डीजल पंप खरीदने में गड़बड़ी का मामला सदन में गूंजा। भाजपा विधायक भगत सिंह नेताम ने ध्यानाकर्षण सूचना के माध्यम से सवाल उठाया कि डीजल पंप खरीदने के लिए हितग्राहियों को 20-20 हजार रुपए बैंक खातों में जमा करना था, लेकिन आदिम जाति कल्याण विभाग के तहत आने वाले बालाघाट ज़िले के बेहर जनपद पंचायत में इस नियम का पालन नहीं किया गया।
आज विधानसभा के अंदर मेरी ध्यानाकर्षण की सूचना, जिसमें आदिवासी एकीकृत परियोजना बैहर जिला बालाघाट में आदिवासियों को डीजल पंप प्रदाय करने के नियमों के उल्लंघन करने के संबंध में ध्यान कर, ध्यान आकर्षित मेरे द्वारा किया गया था। उसमें आज विधानसभा के अंदर उन अनियमितताओं के लिए दोषी पाते हुए जनपद पंचायत बैहर के मुख्य कार्यपालन अधिकारी सतीश चंद्र अग्रवाल और एकीकृत आदिवासी विकास परियोजना बैहर के परियोजना अधिकारी श्री एस एल झारिया को विभागीय मंत्री विजय शाह जी ने आज सदन के अंदर निलंबित करने की घोषणा की है और निश्चित रूप से जिन अनियमितताओं के आधार पर निलंबन की कार्रवाई हुई है, वह स्वागत योग्य है और इसके आधार पर मुझे लगता है कि जिनको हम भ्रष्टाचार के रूप में हम सारे प्रदेश में महसूस करते हैं कि बहुत सी जगह में गड़बड़ियाँ होती हैं तो इस कड़े कदम से उस पर अंकुश लगेगा और विभाग में जो हम अपेक्षा करते हैं कि आदिवासी वर्ग के हितों का संरक्षण होगा, निश्चित रूप से उसमें मध्य प्रदेश सरकार के मंत्री महोदय ने एक ठोस कदम कर, उठा करके एक बहुत अच्छा निर्णय लेकर के एक संदेश मध्य प्रदेश में दिया है।
विधायक ने आरोप लगाया है कि इस अनियमितता के कारण आदिवासियों हितग्राहियों में असंतोष है। वहीं आदिम जाति कल्याण मंत्री विजय शाह ने संबंधित परियोजना अधिकारी को निलंबित करने की घोषणा की।
अभी जो माननीय विधायक जी ने शिकायतें करी थी, उसमें प्रथम दृष्टया कुछ दो अधिकारी हम उनको दोषी मानते हैं और उनको तत्काल प्रभाव से मैंने निलंबित किया है, ताकि जो शासन की मंशा है, मध्य प्रदेश शासन की मंशा है, आदिवासियों के हित में अगर कोई शासन के आदेश की अवहेलना करके उनको लाभ पहुँचाने में दिक्कतें देगा तो वो फिर बच नहीं पाएगा।
दरअसल सीईओ जनपद पंचायत ने डीजल पंप फार्मों से सीधे खरीद लिए और हितग्राहियों से कोरे चेक पर हस्ताक्षर कराकर पैसे ले लिए हैं, जिसके कारण हितग्राहियों में असंतोष व्याप्त है। कैमरा पर्सन डैनी खान के साथ वैष्णवी चौधरी, एमएस न्यूज़ भोपाल।